नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं भारत सरकार अधिनियम अठारह की। सबसे पहले यह समझना ज़रूरी है कि इसको लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी। सबसे प्रमुख और अहम कारण जो था, वह था अठारह की क्रांति। दूसरा प्रमुख कारण था कि parmstone की जगह derby के नेतृत्व में नई सरकार का इंग्लैंड में गठन हुआ, जो भारत में चल रही कंपनी के शासन प्रणाली को अपने हाथों में लेना चाह रही थी। इन्हीं दो कारणों से इसको लाया गया भारत सरकार अधिनियम। इसकी प्रमुख विशेषता यह रही कि इससे गृह सरकार में ही परिवर्तन किए गए, अर्थात इंग्लैंड में जो व्यवस्था थी कंपनी के संदर्भ में, उन और जिनके माध्यम से भारत में शासन किया जा रहा था, सिर्फ़ उसमें प्रशासनिक परिवर्तन किए गए और भारत में बस निर्देश दिए गए। कुछ निर्णयों को वापस लिया गया। इसलिए इसे भारत सरकार अधिनियम अठारह की संज्ञा दी गई। आइए एक एक करके इस अधिनियम के सभी प्रावधानों पर हम लोग चर्चा करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कंपनी के प्रशासन को समाप्त करके भारत का प्रशासन British Crown अर्थात ब्रिटिश सम्राट के हाथों में दे दिया गया। इसे समझने से पहले हमें यह समझना होगा कि 1833 के चार्टर्ड एक्ट के तहत कंपनी के सारे व्यापारिक अधिकार समाप्त करते हुए कंपनी को अब भारत में सिर्फ़ शासन करने का उत्तरदायित्व सौंपा गया। आगे बढ़ते हुए अठारह में एक और चार्टर्ड एक्ट आया था, जिसके तहत ब्रिटिश सरकार को यह अधिकार दिया गया था कि वह भारत में चल रही कंपनी की शासन व्यवस्था को कभी भी अपने हाथों में ले सकती है। इसको आधार बनाकर अठारह के चार्टर्ड एक्ट को आधार बनाकर derby की सरकार ने अठारह में इस भारत सरकार अधिनियम के तहत कंपनी के प्रशासन को पूर्ण रूपेण तरीके से अपने हाथों में ले लिया।
अभी तक गवर्नर जनरल जो कि भारत के प्रशासन के संदर्भ में सर्वोच्च व्यक्ति हुआ करता था, उसको अब वायसराय कहा गया। अठारह के भारत सरकार अधिनियम के बाद हम लोग जितने भी अधिनियमों की चर्चा करेंगे, वहाँ पर गवर्नर जनरल की चर्चा नहीं करते हुए वायसराय शब्द का प्रयोग किया जाएगा। अब गवर्नर जनरल जो कि भारत के प्रशासन के संदर्भ में सर्वोच्च अधिकारी हुआ करता था, उसकी जगह भारत सचिव नामक एक पद का सृजन करते हुए उसको भारत के संदर्भ में सर्वोच्च अधिकारी बना दिया गया। यह ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य हुआ करता था। भारत में इसका निर्णय सर्वमान्य और एकमत हुआ करता था, अर्थात इसका वाक्य अंतिम हुआ करता था। यह थी इस पद की विशेषता। इसकी सहायता के लिए एक पंद्रह सदस्यीय परिषद का गठन किया गया, जिसके आठ सदस्यों की नियुक्ति ब्रिटिश सरकार करती थी और सात सदस्य कंपनी के द्वारा नियुक्त किए जाते थे। 1700 रेगुलेटिंग एक्ट में जो अवधारणा प्रस्तुत की गई थी कि गवर्नर जनरल अपनी परिषद के सा के सहयोग से बहुमत से निर्णय लेगी, यहाँ पर भी इस अवधारणा का प्रयोग किया गया कि भारत सचिव अपनी परिषद के साथ, मतलब सौ परिषद भारत सचिव बहुमत से ही कोई निर्णय लेंगे। निदेशक मंडल, यह सपरिषद भारत सचिव, सौ परिषद भारत सचिव ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी था।
इसके अतिरिक्त सपरिषद भारत सचिव में निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल के समस्त अधिकार दे दी, निहित कर दिए गए। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल। अट्ठा, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स India एक्ट के तहत नियंत्रक मंडल का गठन किया गया था। उसके अतिरिक्त सामरिक अर्थात युद्ध से संबंधित शक्तियाँ, राजस्व से संबंधित शक्तियाँ और असैनिक मामले इसके नियंत्रण में लाए गए। अब गवर्नर जनरल को सामरिक या इन विषयों के लिए, सामरिक हो, राजस्व हो या असैनिक हो, इन मामलों के लिए नियंत्रक मंडल से अनुमोदन की आवश्यकता पड़ती थी। इधर निदेशक निदेशक मंडल के पास सिर्फ़ व्यापार, व्यापारिक अधिकार दिए गए, अर्थात व्यापार किस तरह किया जाए, व्यापार की नीति निर्धारण प्रक्रिया और व्यापार से संबंधित और गतिविधियों के निर्धारण की शक्ति निदेशक मंडल को दे दी गई थी सत्रह सौ चौरासी के पिट्स India एक्ट के तहत। इस बार क्या किया गया कि इस निदेशक मंडल और नियंत्रक मंडल के समस्त अधिकार सौ परिषद भारत सचिव में निहित कर दिया गया। अब देखिए यहाँ पर क्या परिवर्तन हुआ। चाहे व्यापारिक मामलों के संदर्भ में निर्णय लेने की बात हो, चाहे सामरिक राजस्व या असैनिक मामलों के संदर्भ में निर्णय या अनुमति प्राप्त करने की बात हो, प्रत्येक चीज़ में सर्वोच्च निकाय सपरिषद भारत सचिव हो गया। वायसराय, गवर्नर जनरल जो कि इस अधिनियम के तहत वायसराय कहलाया, अब उसको किसी भी सैनिक गतिविधि, संधि इत्यादि के लिए सपरिषद भारत सचिव की पूर्व अनुमति लेनी पड़ती थी। इस प्रकार प्रशासन में कई महत्वपूर्ण सुधार किए गए। भारत के संदर्भ में कुछ निर्णय वापस लिए गए, कुछ संशोधन किए गए, कुछ निर्णय लिए गए। इस भारत के संदर्भ में इस अधिनियम को Minto Park में एक नव, Allahabad के Minto Park में एक नवंबर अठारह को तत्कालीन वायसराय कैनिंग ने इसको पढ़ा था। इस प्रकार कैनिंग भारत के पहले वायसराय हुए और चूँकि गवर्नर जनरल के पद को इस अधिनियम के द्वारा समाप्त कर दिया गया था तो अंतिम भारत के अंतिम गवर्नर जनरल भी वायसराय ही कहलाते हैं इतिहास में। कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए भारत के संदर्भ में भी, जैसे Mughal सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया। Mughal सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया। नंबर दो, यह निर्णय लिया गया कि किसी भी भारतीय राज्य का विलय अब ब्रिटिश राज्य में नहीं किया जाएगा, अर्थात विलय पर प्रतिबंध लगा दिया गया। Doctrine of lapse, जो कि डलहौजी की देन है, उसको समाप्त करते हुए भारतीय रजवाड़ों को गोद लेने की उनकी परंपरा से संबंधित अधिकार को वापस कर दिया गया। यह भी कहा गया इसमें कि वर्तमान में, मतलब अठारह के विद्रोह के समय और उसके तुरंत बाद देशी राज्यों के साथ ब्रिटिश सरकार के जो संबंध थे उनको यथास्थिति रखा जाएगा, उनमें परिवर्तन नहीं किया जाएगा, उन पर जबरदस्ती किसी तरह का दबाव नहीं बनाया जाएगा।
सबसे अहम बात, भारतीयों के सामाजिक तथा राजनीतिक मामलों में अंग्रेजी सरकार सरकार अब दखल नहीं देगी, हस्तक्षेप नहीं करेगी। समझने का प्रयास कीजिएगा, अठारह तक कई सामाजिक सुधार करने का प्रयास अंग्रेजी सरकार के द्वारा किया गया था, जैसे sati प्रथा, शिशुवध प्रतिबंध, विधवा पुनर्विवाह, जिसको कहीं ना कहीं अठारह की क्रांति के तत्कालिक कारणों में उत्प्रेरक की भूमिका के तौर पर देखा जाता है। तो इस तरह के सुधार अब अंग्रेजी सरकार नहीं करने वाली थी भारत में। भारतीय सेना में भी काफी परिवर्तन किए गए। नंबर वन, संतावन की क्रांति से पहले यहाँ की सेना में Awadh तथा बंगाल के सैनिक ज्यादा संख्या में थे। चूँकि विद्रोह का यह दो, यह दोनों क्षेत्र केंद्र बिंदु था, इसलिए अंग्रेजी सरकार ने निर्णय लिया। और दूसरी बात कि पंजाबी और गोरखों ने अठारह की क्रांति को दबाने में काफी हद तक अंग्रेजी सरकार की सहायता की थी, इसलिए उन्होंने इन दोनों की जगह पर पंजाबी और गोरखों की संख्या में वृद्धि कर दी। पहले Europ तोपखाने, तोपखानों पर भारतीय सैनिकों को, भारतीय सैनिकों को यूरोपीय सैनिकों के साथ रखा जाता था, लेकिन इस बार सिर्फ और सिर्फ तोपखाने को यूरोपीय सैनिकों के प्रत्यक्ष नियंत्रण में लाने की कोशिश की गई।
पहले भारतीय तथा यूरोपीय सैनिकों की संख्या पांच बट्टा एक हुआ करती थी, लेकिन इस अधिनियम के बाद इस अनुपात को दो बटा एक कर दिया गया। तो इस प्रकार इस अधिनियम की सबसे प्रमुख विशेषता सौ परिषद भारत सचिव का गठन था। एक बात और बताने वाली है कि इस सपरिषद भारत सचिव का जो ऑफिस हुआ करता था वह लंदन में हुआ करता था। कई बार आप इसको हिंदी में भी India हाउस के नाम से देखते होंगे। वह India हाउस इसी सपरिषद भारत सचिव का मुख्यालय हुआ करता था जो कि लंदन में है। और इस India हाउस शब्द का व्यापक रूप से प्रयोग 1909 के दरमियान जब रास बिहारी बोस इंग्लैंड में रह रहे थे India हाउस, वहीं पर इस शब्द का काफी प्रयोग किया जाता है। तो ये थी अठारह के भारत सरकार अधिनियम की प्रमुख बातें। अगले वीडियो में कुछ नया सीखने को मिलेगा, तब तक के लिए जय हिंद।